हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू अनिता कुकिंग और आज मैं आपकी साथ कुलड चाय की रेसिपी सेर करने जा रही हूँ जब हम चाय पीते पीते ओक से जाते हैं और कुछ अलग सी चाय पीने का मन करता है तो आप इस तरह से चाय बना कर पी सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है तो फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो आप रेसिपी को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना तो चलिए चाय बनाना स्टार्ट करते हैं तो कुलहड चाय बनाने के लिए सबसे पहले हमें जरूर्थ होगी हाँ पर कुल्लर की हम नौर्मल गाउं की भासम इसको कुलो बोलते हैं तो ये मिट्टी की कूलो वगेरा आती है, जो दसेरा वगेरा पर इनमें खेल रखकर इनका पूजन होता है, तो हमें इसको बहुत अच्छे से गरम कर लेना है, जब तक एक दम से लालना हो जाए, तो चलिए, जब तक हमारी ये कुलर अच्छे से गरम होती है, जब तक बनाते हैं हम चाय, तो चाय मैं हाँ पर 4 कप बना रही हूँ, और 4 कप चाय बनाने के लिए मैं हाँ पर 50-50 यानि 50 दूद और 50 पानी डालूँगी, तो उसके लिए मैंने हाँ पर 3 कप पानी चड़ा दिया है, पानी हाँ पर थोड़ सा एक्स्ट्रेस ले डालेंगे, जब हम कुलड़ चाय बनाएंगे तो काफी सारी चाय हमारी फूख जाते है यह खतम हो जाते है अटोमेटिक ही दो कप पानी के करीब ही रह जाएगा यह फिर यहाँ पर मैंने एक कप के हिसाब सर एक कप एक चमत चीनी डाल ली है आप रूचीनी अपने हिसाब से डाल सकते है एक लोंग डाल रही है ताकि चाय में कड़क बना सके और दो इलाईची डाल ली है अब सरद्यों की चाय बना रहे हैं तो अद्रक डालना तो बनता ही है अद्रक को इस तरह से कूटेंगे और चाय में डालेंगे तो सरद्यों के लिए मैं चाय बना रही हूं तो इसलिए मै हमारी चाय बहुत अच्छे से बन जानी चाहिए इस तरह से जब इसमें बबाल आ जाए और जो हमने हाँ पर पत्ति डाली है वह अच्छा सा कलर यानि अपना पूरा कलर दे दे चाय में तभी हमारी चाय अच्छी बनेगी यह देखिए तो इसमें दो तीर बार उबाल आ चु बनने में तो इस तरह से आप गैस के फ्लेम को लोट रखते वे चाय में अच्छा सा उबाल यानि खदा लगा ले जब तक इसमें तीन चार पर उबाल ना जाए आप इसी तरह से चाय को उबालते रहे तभी चाय आपकी प्रेफेक्ट बनेगी तो यह देखिए दर हमारी कुल्हो और रख दी थी क्योंकि मुझे यहां पर चार कपचाय बनानी है तो एक कुल्हड का टेमप्रेचर है वह दो कपचाय बनाते के साथ ही डाउन हो जाएगा तो इसलिए मैंने दूसरे जो कुल्हो थी वह भी मैंने इसी के ओपर रख दी ती ताकि दोनों बराबर गर तो यहां पर हमारी कुल्हो भी अच्छे से गरम हो चुकी है अब हम क्या करेंगे एक भगोना ले लेंगे और जो हमने यह कुल्हड ली है इसको किसी चीज से पकड़ेंगे चिम्टे वगएरा से और भगोने के बीच में यानि सेंटर में रख देंगे आप हम इसमें गरम पाल सा आएगा इससे इसमें कुल्हड का टेस्ट आएगा तो टेस्ट आने के वज़े से चाय हमारी बहुत जादा पढ़या बनेगी देखिए बस इसमें लगबग में दो कप के करीब ही चाय बन पाएगी हमारी आप हम यहाप पर चाय में डालेंगे यहीं पर इसको रोग देखिए जैसे जैसे में चाय डाल रही हूं इसमें कुफान सा आता जा रहा है तो इसका मतलब यह हमारे चाय में कुल्लव का टेस्ट आता जा रहा है तो इस वाली कुल्लड को हम निकाल लेंगे अब दूसरा प्रोसिज में आपको बताती हूं अगर आप भगोने के अंदर कुल्लड को नहीं रखना चाहते हैं तो इस तरह से चिम्टे से पकड़िए थोड़ा सा सेप्टी से पकड़िए क्योंकि कुल्लड एकदम लाल हो चुकी है बहुती जादा यह गरम है और सेव उसी तरीके से इसमें हम चाय डालना शुरू करेंगे तो जैसे मैं इसमें चाय डाल रही हूं आप देख पा रहे हो कितना जादा यह उचल रही है देखिए तो यही खास्टिक होती है कुल्लड चाय बनाने की जितनी यह इसमें जैसे उबाल सा आता है कुल्लड में डालने बाद चाय हमारी उपर कोफन के आएगी उतना ही ज्यादा टेस्ट इसमें कुल से बनी होती है जो हमारी को लड़ होती है और इसमें बहुत ही टेस्टी सा टेस्ट आता है बहुत ही बढ़ा लगती है पीने में तो यह देखे थोड़ा सा धीरे-धीरे करके थोड़ी थोड़ी चाय डाले एक दम से सारी चाय भी ना डाले नहीं तो यह बहुत तेज से उपर और वह उबल कराएगी और यह देखिये हमारी गर्मग्रम 4 से 5 कप चाय बनका रीकदम तैयार हो चुकी है प्लट देंगे इसे तो अभी मैंने इसको चाना नहीं है जब हम इस चाय को कप में डालेंगे तब इसको चान लेंगे तो गर्मा गरम चाय को हम सारू करेंगे क्योंकि चाय ठंडी होने के बाद अपना टेस्ट यानि अपना मज़ा नहीं देती है गर्म गरम चाई पिने का मज़ा ही कुछ और होता है, तो हमने छलनी ले लिया, और फटाफट से चाई को छान लेते हैं, फटाफट से सारू कर देते हैं, यह देखिए, बहुत अचिक कुल्णर चाई हमारे बन कर तेयार हो चुकी है, तो मैं इस चाई को थोड़ा सा नमकीन क के साथ सरू कर रही हूं आप चाहे तो इसको बिस्किट के साथ इंजोई कर सकते हैं तो बहुत बढ़ी असी टेस्टी सी हमारे कुल्याटचाय बनकर तयार हो चुकी है तो फ्रेंट्स आज की यह रेसिपी यानि यह चाही की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले